तो आप सबको जोहार। और यहाँ पर खबर निकल कर आ रही है कि झारखंड CM हेमंत सोरेन को यहाँ पर ED ने तीसरी बार भेजा समन, 9 सितंबर को हो गई यहाँ पर अगली पूछताछ। चलिए देख लेते हैं इसको लेकर क्या खबर सामने निकल कर आ रही है। बोला जा रहा है कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को प्रवर्तन निदेशालय ने तीसरी बार समन भेजा है। रांची में जमीन घोटाला मामले में अब उनसे 9 सितंबर को यहां पर पूछताछ होगी। हालांकि ED की तरफ से इसकी यहां पर आधिकारिक जो पुष्टि है वो अब तक नहीं की गई है। भाजपा सांसद यहां पर निशिकांत दुबे ने ट्वीट कर इस ओर यहां पर इशारा किया है। मालूम हो कि ED के समन के बावजूद यहाँ पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को यहाँ पर ED के क्षेत्रीय कार्यालय रांची नहीं पहुंचे। आगे बोला जा रहा है कि आधिकारिक यहाँ पर सूत्रों ने बताया है कि मुख्यमंत्री की ओर से यहाँ पर ED को पत्र के माध्यम से बताया गया है कि मामले को लेकर वह सुप्रीम कोर्ट गए हैं। हालांकि इस संबंध में यहाँ पर ED को मुख्यमंत्री की ओर से कोई भी साक्ष्य नहीं दिया गया है। इससे पूर्व आज यहाँ पर मुख्यमंत्री यहाँ पर सचिवालय से पत्र लेकर एक कर्मी गुरुवार को एयरपोर्ट रोड स्थित यहाँ पर प्रवर्तन निदेशालय के यहाँ पर क्षेत्रीय कार्यालय पहुंचा। इस पत्र में क्या लिखा है इस बारे में मुख्यमंत्री सचिवालय कर्मी सूरज ने यहाँ पर मीडिया को कुछ भी बताने से यहाँ पर इनकार कर दिया था। साथ ही यहाँ पर यह भी कहा है कि इस बारे में उसे कोई भी जानकारी फिलहाल तो नहीं है। उल्लेखनीय यह है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को बीते 19 अगस्त को यहाँ पर ED ने दूसरा समन भेजा था। ED ने मुख्यमंत्री को यहाँ पर समन भेजकर 24 अगस्त को यहाँ पर ED के रांची यहाँ पर जोनल ऑफिस में उपस्थित होने को कहा था। इससे पहले यहाँ पर ED ने मुख्यमंत्री को 8 अगस्त को यहाँ पर समन भेजकर 14 अगस्त को यहाँ पर उपस्थित होने को कहा था, लेकिन यहाँ पर मुख्यमंत्री यहाँ पर ED के समक्ष पेश नहीं हुए थे। उन्होंने ED को पत्र लिखकर कहा था कि समन वापस लें, मैं कानूनी यहाँ पर सलाह ले रहा हूँ, कानूनी प्रक्रिया के तहत ED से निपटेंगे। मुख्यमंत्री ने लिखा था कि यहाँ पर आपका इस मामले में किया गया समन गैर कानूनी है, वे कानूनी सलाह लेकर ही आगे बढ़ेंगे। तो इस तरीके की यहाँ पर बातें सामने निकल कर आ रही है। हालांकि जो सारी चीजें हैं वो तो 9 सितंबर को ही क्लियर हो पाएंगी कि वो यहाँ पर ED ऑफिस जाएंगे या फिर नहीं, या फिर इसको आगे टाला जाएगा, या फिर यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर चीजें आगे बढ़ने वाली है, किस तरीके से यहाँ पर मुख्यमंत्री के लिए यहाँ पर जो सिचुएशन है वो और भी ज्यादा क्रिटिकल हो जाएगी, या फिर यहाँ पर कोई रास्ता निकाला जाएगा इसको लेकर, और क्या यहाँ पर इस चीज से यहाँ पर हेमंत सोरेन जो है वो बाहर निकल भी पाएंगे या फिर नहीं, वो तो देखने वाली बात होगी। जोहार।